चाहे कितना भी खराब आपका चेहरा क्यों ना हो गया हो, चेहरा कितना भी काला पड़ गया हो, कभी-कभी क्या होता है हमारे चेहरे का रंग हमारी बॉडी के कलर से भी सांवला पड़ जाता है। चाहे आपके चेहरे पे काले दाग धब्बे बन गए हो, अब वो दाग धब्बे चाहे तो धूप की वजह से बने हो, टैनिंग आपके चेहरे पे हो गई हो, या फिर आपके चेहरे पे झाइयों के निशान हो, मलाजमा के निशान हो, या आपके चेहरे पे पिंपल्स आए हैं उनके निशान आपको पड़े हुए हैं, ठीक होते जा रहे हैं, काले काले निशान छोड़ रहे हैं, या आपके चेहरे पे ग्लो बिल्कुल चला गया है, चेहरे की स्किन रूखी सूखी बेजान हो गई है, डल सा आपका चेहरा हो गया है। जब आप 14, 15, 16 साल के थे जो आपके चेहरे पे ग्लो था, निखार था, वो अभी नहीं है। तो आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा लाभदायक है, क्योंकि आज मैं आपके लिए एक ऐसा gharelu nuskhe लेके आई हूँ, एक ऐसा टोटका लेके आई हूँ जिसको अगर आपने अपने चेहरे पे अप्लाई किया आपका चेहरा बहुत ही ज़्यादा निखर जाएगा। एक बार में ही तुरंत आपको इसके रिजल्ट्स मिलेंगे बहुत जल्दी। और सबसे अच्छी बात, जो भी चीज़ें हम इस नुस्खे को बनाने में लगाने वाले आपको आपके घर में फ्री में किचन में ही मिल जाएगी, एक पैसा आपका खर्च नहीं होगा। और आपको इसके बाद ऐसा ग्लो, ऐसा निखार मिलेगा, वैसा निखार तो आपको पार्लर से हजारों रुपए का फेशियल कराने के बाद भी नहीं मिलता है। गारंटी के साथ बोल रही हूँ, बहुत अच्छे इसके रिजल्ट आएंगे। तो आपको क्या करना है, इसके 3-4 स्टेप होंगे, सेम सेम आपको फॉलो करना है। मैं आपको बना के खुद पे अप्लाई करके पूरा प्रोसेस बताने वाली हूँ। सबसे पहला स्टेप स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमको क्या करना है, फर्स्ट तो आपने जो फेस वॉश कर लेना है, चेहरा बढ़िया से धो लेना है। उसके बाद हमको पहला स्टेप रेडी करना है। पहले स्टेप में आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले लेना है कच्चा दूध यानी कि रॉ मिल्क। देखिए अब आपने दूध कच्चा ही लेना है, गर्म दूध आप नहीं लेंगे। पहले स्टेप में हम क्लिनजिंग करेंगे, ठीक है। इसके बाद आपको डालना है इसमें थोड़ा सा एलोवेरा जेल। अब ये एलोवेरा जेल मार्केट का भी हो सकता है और ये एलोवेरा जेल घर का भी हो सकता है, जो घर में पौधा होता है उसका पल्प भी डाल सकते हैं। अच्छे से आपने बढ़िया से मिक्स करना है इसको और ये जादुई निखार आपके चेहरे को देगा। ये फर्स्ट स्टेप क्या करेगा क्लिनजिंग में, ये आपके चेहरे के सारे मैल को काट देगा। आपको कितना भी आपका चेहरा साफ क्यों ना दिखे, स्किन पे मैल गंदगी जमा हुई होती है। हम ट्रेवल करते हैं, बाहर जाते हैं या फिर किचन में खाना बनाते हैं, वो ऑयल जम जाता है, धूल कण उड़ते रह, रहते हैं एटमॉस्फेयर में, वो आपके फेस पे बैठ जाते हैं। सबको बिल्कुल निकाल के आपके चेहरे को बिल्कुल साफ कर देगा। इस तरीके से अब आपने क्या करना है, इसको अच्छे से पूरे फेस पे लगाया, फिर आपको नीचे से ऊपर सर्कुलर मोशन में इससे बढ़िया से करना है मसाज। आपको कम से कम 10 मिनट तक अच्छे से इसे मसाज करना है और फिर देखना है इसका जादुई निखार ग्लो के साथ, धीमे धीमे ग्लो के साथ बिल्कुल आपके चेहरे के रंग को निखार के स्किन को ग्लोइंग बनाएगा, सारा मैल आपका निकल जाएगा।
अब बढ़ते हैं हम दूसरे स्टेप की ओर। दूसरे स्टेप में आपने क्या करना है, आपको लेना है शहद यानी कि हनी। आप चाहे तो मार्केट से छोटा सा शहद ही आते दस बीस रुपए का, वो ला सकते हैं, या फिर आप चाहे तो आपके पास घर का ऑर्गेनिक शहद मिल जाए तो उससे अच्छी तो कोई बात ही नहीं है, वो आपको मिल सकता है। आप कहीं गांव में आसपास रहते हो, आपको अवेलेबल है तो आप बहुत लकी हो, बहुत अच्छी बात है। अभी दूसरा स्टेप हमारे लिए क्या करेगा, पहला स्टेप तो हमारे मैल गंदगी को निकालने के लिए था, ये दूसरा स्टेप आपके किसी भी तरह के काले दाग धब्बे हैं, चाहे आपको सन टैनिंग हो गई है, इतनी बुरी गर्मी पड़ रखी है, सन टैनिंग होना तो लाजमी है। सन टैनिंग क्या होता है, धूप में बहुत जाते हैं उसकी वजह से काले काले पैच जैसे धब्बे हमारे चेहरे पे पड़ जाते हैं। आप या फिर आपको पिंपल हुए हैं उसके दाग आपको पड़े हुए हैं, या फिर आपको झाइयाँ, पिगमेंटेशन, मेलाज्मा थी है उसके निशान हैं, आपको पूरे चेहरे पे शहद लगाना है। बढ़िया से पूरे विश्वास के साथ आपने पूरे चेहरे पे लगाना है शहद, और लगा के आपको इसको छोड़ देना है 20 मिनट के लिए। ये आपके चेहरे की टैनिंग को ख़त्म करता है, दाग धब्बों को ख़त्म करता है, आपके चेहरे के मेलाज्मा पिगमेंटेशन को भी ख़त्म करता है। ठीक है, इसके बाद आपने क्या करना है, फिर आपने नॉर्मल पानी से चेहरा धो लेना है। इस तरीके से आपको शहद का इस्तेमाल करना है। अब हम बढ़ते हैं तीसरे स्टेप की ओर। तीसरे स्टेप में हम बनाएंगे बहुत ही बढ़िया फेस मास्क, जो कि अगर आपने अपने चेहरे पे लगाया बिल्कुल आपका चेहरा निखर जाएगा। बहुत अच्छे से आपके चेहरे पे ये बहुत ही अच्छे फेशियल से भी अच्छा निखार देगा। आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको लेना है बेसन यानी कि ग्राम फ्लोर। आपको आपके घर में बड़ी ही आसानी से बेसन मिल जाएगा। आपको बेसन लेना है एक चम्मच भर के। ये चेहरे के तेज को बढ़ाता है, चेहरे की मैल गंदगी को भी निकालता है, चेहरे पे ग्लो लाता है, बहुत अच्छे फेस पैक का काम करता है, चेहरे के रंग को गोरा बनाता है। आपके चेहरे पे किसी भी तरह के काले दाग धब्बे हैं उन पे वर्क करता है। अभी हमने लेना है एक चम्मच, क्या लेना है आपको, लेना है हल्दी। हल्दी आप ज़रा सी लेना, एंटीबैक्टीरियल काम करती है। आपके चेहरे पे किसी भी तरह के जैसे दाने आ जाते हैं गर्मियों में, जो होता है ऑयली स्किन होने की वजह से दाने से बन जाते हैं, या फिर आप किसी तरह की ईचिंग है, जलन है, कोई भी तरह का चेहरे पे इन्फेक्शन है उसको ख़त्म करता है, पिंपल्स को ख़त्म करने में आपकी हेल्प करता है और आपकी रंग को हल्दी गोरा बनाता है। अब आपने क्या करना है, आपको इनको मिक्स करने के लिए दोबारा से डालना है कच्चा दूध यानी कि रॉ मिल्क। वापस से आपने कच्चा दूध डाला, फिर बढ़िया से इस पेस्ट को करना है मिक्स। बिल्कुल अच्छे से क्वांटिटी में पेस्ट बना लेना है, ना ज़्यादा गाढ़ा ना ज़्यादा पतला। अच्छे से पेस्ट बना के अब हम इसको अपने चेहरे पे अप्लाई करेंगे। आपको मोटे मोटे लेयर में पूरे यकीन विश्वास के साथ आपके पूरे चेहरे पे ये फेस मास्क लगा लेना है।
अच्छे से बढ़िया से लगाना, कोई बचे ना। मैं आपको फेस पे बता रही हूँ, आपको गर्दन पे, फेस पे, पूरे पे अच्छे से मास्क लगाना है ताकि ये ना हो गर्दन हमारी काली रह जाए, चेहरा चेहरा साफ हो जाए, ठीक है। आपको अच्छे से लगा के आपको 20 मिनट इसको अपने चेहरे पे एज it is रखना है और 20 मिनट इसको अच्छे से रख के फिर आप अपने चेहरे को नॉर्मल पानी से वॉश कर लेंगे। इसके बाद आपने साबुन, फेस वॉश का इस्तेमाल नहीं करना है, सिर्फ नॉर्मल पानी से धोना है, आपको साबुन फेस वॉश की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पे अभी फेस वॉश जब आप करेंगे, आपको करना हो तो आप ये मास्क लगाने के दो घंटे बाद आप फेस वॉश कर सकते हैं, कोई मसला नहीं है। और बिल्कुल ये नुस्खा लगाने के बाद, ये जो मास्क लगाने के बाद आपका चेहरा जब आप धुल के आपका चेहरा जो आएगा बिल्कुल ग्लो के साथ साफ सुथरा आपका चेहरा होके आएगा, नीट क्लीन आपका चेहरा हो जाएगा। फिर आपको क्या करना है, आपको लगाना है टोनर। अब यहाँ पे मैं टोनर इस्तेमाल कर रही हूँ ताकि जो भी हमने हमारे फेस पे लगाया है, मसाज किया है, फेस बिल्कुल काम हो जाए, फेस को एक शांति मिले। फेस पे बढ़िया से जब आप ये टोनर लगाएंगे तो आपके चेहरे पे जो चमक है वो बरकरार रहेगी। अब यहाँ पे अगर आपके पास टोनर नहीं है तो आप इसकी जगह गुलाब जल का इस्तेमाल करेंगे। गुलाब जल एक नेचुरल टोनर का काम करता है, ठीक है। बढ़िया से आपने लगाया, फिर टैप टैप करके पूरे फेस पे आपने अप्लाई कर लेना है। ये आपकी स्किन पे ईचिंग, जलन नहीं होने देगा, गर्मियों में बहुत अच्छा रहेगा, फ्रेश फील आपको कराएगा, बहुत ही अच्छा आपको ये लगा के फील होगा। स्किन को टाइट बनाता है, स्किन पे बहुत अच्छे से ग्लो लाता है। तो आपने टोनर का इस्तेमाल इस तरह से कर लेना, ये आपकी ढीली स्किन को टाइट भी बनाता है। इस तरीके से प्रॉपर आपको ये चारों स्टेप यूज़ करने हैं। मैंने आपको पूरा प्रॉपर इस्तेमाल करके फिर बताया है। मैंने खुद पहले इसको अप्लाई किया, मुझे इसके बहुत अच्छे रिजल्ट मिले, तो मैंने सोचा कि ये नुस्खा मेरी फैमिली को भी बताना चाहिए। जो नुस्खा पास हो जाता है वही मैं आपके लिए लेके आती हूँ। बहुत रिसर्च के बाद मैं नुस्खे लेके आती हूँ, फिर मैं उसको अपने ऊपर अप्लाई करती हूँ। जिस जिसके अच्छे रिजल्ट होते हैं वो आप तक पहुँचाती हूँ, और जो फेल हो जाता है, अच्छे रिजल्ट नहीं देता है, उसको मैं आपके पास नहीं पहुँचाती हूँ। वीडियो लाइक कर देना है, लाइक करने करे बिना बिल्कुल भी नहीं जाना है। व्लॉग चैनल है मेरा Jyoti Mahalwal व्लॉग, सब्सक्राइब कर सकते हैं और ये वीडियो आपने शेयर कर देना है जिनको भी मेरी तरह skin care का शौक है, आपकी तरह skin care का शौक है। और अगर आपको इसी तरह के वीडियोस देखना पसंद है तो चैनल सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि इस तरह के वीडियोस हम यहाँ पे डेली लाते रहते हैं। सब्सक्राइब ज़रूर करके जाना है, पहली बार देख रहे हैं तो, ताकि आपकी स्किन भी बिना पैसे खर्च किए बहुत बढ़िया तरीके से निखर सके, स्किन पे निखार आ सके और बिल्कुल आप भी एक चमकते गोरे चिट्टे बहुत प्यारे चेहरे के मालिक हो सके। तो दोस्तों मैं ज्योति मिलती हूँ आपसे कल एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, love you all my friends.